आज की इस वीडियो में हम पीएफ capacitor देखेंगे। पीएफ capacitor क्या होते हैं, उसकी value कैसे रीड कर सकते हैं हम। तो उसके लिए हमारे पास सबसे पहले एक capacitor है जो कि वन माइक्रोफैरेड का capacitor है, वन माइक्रोफैरेड सिक्सटी थ्री वोल्ट। हमारे पास एक और capacitor है जो कि जिस capacitor पे 105 लिखा हुआ है। आज हम ये देखेंगे कि इसे पढ़ा और समझा कैसे जाता है। सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि वन माइक्रोफैरेड में माइक्रोफैरेड के लिए यूएफ लिखा जाता है, एक हज़ार नैनोफैरेड होते हैं और एक नैनोफैरेड में एक हज़ार पिकोफैरेड्स होते हैं। इसी तरह से एक हज़ार नैनोफैरेड में दस लाख पिकोफैरेड होते हैं। और इन सारे capacitor पे जो value लिखी होती है वो पिकोफैरेड के लिए होती है। पिकोफैरेड के लिए पीएफ लिखा आता है और नैनोफैरेड के लिए एनएफ लिखा हुआ आता है। तो सबसे पहले जो हमने आपको दो capacitor दिखाए, ये जिसकी value वन यूएफ है और ये दूसरा, इसकी भी value वन यूएफ है। सिर्फ इसमें अंतर इतना है कि ये 400 वोल्ट का है। आप देख सकते हैं स्टार्टिंग में इसमें 400 वी लिखा हुआ है, तो ये 400 वोल्ट हो गया। और ये जो एक से पाँच इसकी value है, अगर हम इस value इस value को माइक्रोफैरेड में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो हमें पहले इसकी 105 जो इस पे value लिखी हुई है, उसके बाद ये जो थर्ड थर्ड नंबर है ये इसका मल्टीप्लायर है, मतलब ten into ten to the power five. इसको और सिंपल कर सकते हैं हम, जैसे आगे की value टेन ले ली और उसके पीछे पाँच जीरो लगा दिए, तो ये हो गया दस लाख। दस लाख पिकोफैरेड मतलब ये दस लाख पी एफ हो गया। एक हज़ार, हम इसे एक हज़ार नैनोफैरेड भी बोल सकते हैं और इसे वन माइक्रोफैरेड भी बोल सकते हैं। कभी-कभी इस पर वन के भी लिखा हुआ हो सकता है, वन के एन एफ भी लिखा हुआ हो सकता है, तो उससे भी ये वन एक हज़ार नैनोफैरेड का हो जाएगा और वन माइक्रोफैरेड का हो जाता है। इन दोनों capacitor की सेम value है, हम इन्हें आपस में पलट के भी लगा सकते हैं। जहाँ पे हमने ये वन माइक्रोफैरेड का capacitor लगाया हुआ है वहाँ पे हम ये 105 400 वोल्ट का capacitor लगा सकते हैं। पर अगर हम इसे इसकी जगह लगाना चाहें तो ये 63 वोल्ट का होने के कारण ये ब्लास्ट हो जाएगा, इलेक्ट्रोलाइटिक capacitor ब्लास्ट हो जाते हैं। इसमें और एक अंतर है, इसमें नेगेटिव positive पोल है और ये non polar में है। आप इसे उल्टा सीधा कैसे भी लगा सकते हैं, पर आपको इसे लगाते हुए ध्यान रखना होगा कि ये इसका नेगेटिव टर्मिनल है और ये इसका पॉजिटिव टर्मिनल है। तो ये तो हो गया वन यू एफ का capacitor. अब हम ये देखेंगे, ये हमारे पास 225 capacitor है और 400 वोल्ट का है। हम इसकी भी value निकालेंगे। पहले हम इसको लिख लेते हैं 225, ये आखिरी का इसका मल्टीप्लायर है, मतलब 22 into ten raise to power five. तो हम इस पर 22 पे पाँच जीरो लगा देंगे। ये हमने इस पर पाँच जीरो लगा दिए हैं। तो ये हो गया दो हज़ार दो सौ नैनोफैरेड का। और इसको अगर हम पिकोफैरेड में, अपना माइक्रोफैरेड में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो ये हो गया टू पॉइंट टू माइक्रोफैरेड। पर इसका वोल्टेज इस पर लिखा हुआ है, ये 400 वोल्ट का capacitor है, इसकी value भी इस पर लिखी हुई है। और ये जे और इसमें के लिखा हुआ आता है, वो उसका टॉलरेंस होता है। इसके बाद हमारे पास एक और capacitor है, आप देख सकते हैं capacitor थोड़ा अलग है। आपको इस पर पॉइंट वन लिखा हुआ दिख रहा होगा, ये 630 वोल्ट का capacitor है, इस पर आपको पॉइंट वन दिखाई दे रहा होगा। तो ये जो यहाँ पे पॉइंट वन लिखा हुआ है, ये इसकी कैपेसिटी, ये इसकी value माइक्रोफैरेड में है, ये ज़ीरो पॉइंट वन माइक्रोफैरेड का capacitor है। और हमारे पास एक और capacitor है जो कि है 104, ये हमारे पास 104 capacitor है, इसकी और उसकी value दोनों सेम है, ये भी पॉइंट वन ही है और वो भी पॉइंट वन ही है। तो यहाँ पे तो 104 लिखा हुआ है, 104। अब हम इसे बड़ा करेंगे तो सीधा हम इस पे और चार जीरो ऐड कर लेते हैं, तो ये हो गया एक लाख पिकोफैरेड का। तो इसका अगर नैनोफैरेड में हम कन्वर्ट करेंगे तो ये हंड्रेड नैनोफैरेड का हो गया।
और अगर हम इसे यूएफ में कन्वर्ट करेंगे तो ये वन यूएफ के लिए एक ज़ीरो इसमें कम है तो हम पॉइंट को इसके वन यूएफ को एक पॉइंट इधर सरका लेंगे तो ये हो गया ज़ीरो पॉइंट वन माइक्रोफैरेड। आप देख सकते हैं ये दोनों capacitor की value सेम निकल के आ गई। सिर्फ इसमें डिफरेंस इतना है कि ये capacitor सिक्सटी, सिक्सटी से सिक्सटी वोल्ट तक काम करेगा और ये capacitor सिक्स थर्टी वोल्ट तक काम करेगा। उसके बाद हमारे पास और capacitor की value है, आप देख सकते हैं इस capacitor पे सत्ताईस लिखा हुआ है, मतलब ट्वेंटी सेवन लिखा हुआ है, तो ये ट्वेंटी सेवन ही लिखा हुआ है, इस पे सिर्फ दो ही आंकड़े हैं, तो ये हो गया हमारा ट्वेंटी सेवन पी एफ का, ट्वेंटी सेवन पिकोफैरेट्स का। तो हम इसे यू एफ में तो कन्वर्ट नहीं कर सकते और नैनो फैरेड में भी कन्वर्ट नहीं कर सकते, तो इसलिए ये सत्ताईस माइक्रोफैरेड का हो गया हमारे पास। उसके बाद एक और रेजि-, एक और capacitor है जो जिस पे थर्टी थ्री लिखा हुआ है, तो ये भी थर्टी थ्री पी एफ का ही हो गया। जिस capacitor पे सिर्फ दो ही value लिखी हुई है वो उतनी ही value की capacitor है। उसके बाद हमारे पास एक और capacitor है, आप देख सकते हैं इस पे एक सौ तीन लिखा हुआ है, इस पे एक सौ तीन लिखा हुआ है। इसकी value आपको दिख नहीं रही होगी। ये हमारे पास सेम value का capacitor है पर ये पॉलिस्टर में है। आप देख सकते हैं एक सौ तीन, ये टू के वी का capacitor है, ये टू किलो वोल्ट तक चलेगा और ये सिक्सटी वोल्ट तक चलेगा। तो हम इसकी value भी निकाल लेते हैं, एक सौ तीन तो वन ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ये हज़ार नैनो फैरेड का capacitor है। तो इसके ऊपर हम पहले तीन ज़ीरो लगाएंगे, ये पीएफ में value आ गई इसकी। इसके बाद अगर हमें इसे नैनो फैरेड में कन्वर्ट करना है तो हम सीधा इसको लिख लेंगे। ये टेन नैनो फैरेड का capacitor हो गया, इस पर टेन एन एफ भी लिख सकते हैं या फिर इसको zero point zero one microfarad भी कह सकते हैं। हमने एक सौ चार को, क्योंकि एक सौ तीन है उससे कम value है, तो एक पॉइंट और इधर सरका लिया ये पॉइंट, तो इससे ये एक सौ zero point zero one microfarad का बन गया। अगर इसमें 102 रहेगा तो उसकी value 0.001 माइक्रोफैराड हो जाएगी। और अगर इसमें 101 रहता है तो ये 100 पीएफ का ही माना जाएगा, इसकी value 100 पीएफ ही लाएंगी। उसके बाद हमारे पास एक capacitor है जो 471 capacitor है, ये भी टू के वी में है, तो ये 471 capacitor है, मतलब ये 470 पीएफ का capacitor है। इसके पी-, इसके पीछे वन ही लगा हुआ है, हम सिंपली इसको वन ज़ीरो दे देंगे तो ये हो गया 470 पीएफ का capacitor. तो फ्रेंड्स ये तो था capacitor. वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि दिखाने के लिए अभी बहुत कुछ बाकी है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।